नमस्कार स्टूडेंट्स, EduGuruji चैनल से मैं हितेश परमार आपके लिए। देखिए, आपके बहुत सारे डाउट्स हैं एग्जाम फॉर्म भरने के, CUET 2022 आप सभी को पता लग चुका है। अब इसके बारे में, इसके बारे में बहुत ज्यादा कुछ बताने की जरूरत नहीं है, पर अब कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है हमारे दिमाग में बार-बार कि सर स्लॉट्स क्या होते हैं, कोर्सेज कैसे चुने, university, डोमेन। तो देखिए, अभी तक आपने फॉर्म नहीं भरा है या फॉर्म भर भी दिया हो तो आप उसको एडिट करने का चांसेस है आपके पास अभी, तो आप उसको एडिट भी कर सकते हैं। पहले ये पूरा वीडियो देख लीजिए, कंफ्यूजन कोशिश होगी मेरी कि पूरा दूर कर दूँ, राइट। देखिए, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं, बहुत सारी चीजें हैं यहाँ पर, तो इस वीडियो में मैं आपको यूनिवर्सिटीज के बारे में कैसे चूज करना है कुछ थोड़ी सी बातें स्पेसिफिकली हम बाद में इसमें और वीडियोस बनाएँगे। अभी हम कैसे और क्या कर सकते हैं जिससे मैक्सिमम से मैक्सिमम प्रॉफिट हो। देखिए, एक इकोनॉमिक्स एक सब्जेक्ट होता है, आप सभी को पता होगा, उसमें मैक्सिमाइजेशन ऑफ हम बोल सकते हैं सेटिस्फेक्शन या मैक्सिमाइजेशन ऑफ प्रॉफिट हम वहाँ पर सीखते हैं। वही चीज मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ कि हम अपने, अपने गेन को, अपने नॉलेज को या अपने कोर्सेज को ज्यादा से ज्यादा कैसे मैक्सिमाइज कर सकता हूँ, कैसे मैं स्लॉट चुनूं, कैसे मैं कोर्सेज या डोमेन चुनूं कि मैं ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा कोर्सेज के लिए, यूनिवर्सिटीज के लिए अलाउड हो जाऊँ कि भाई वो मुझे अपने यहाँ पर एडमिशन दे दे, राइट। कुछ गलतियाँ होती हैं जो बच्चे करते हैं, तो वो सारी चीजें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, तो प्लीज बने रहिएगा वीडियो के एंड तक, मैं सारी बातें क्लियर करूँगा। तो सबसे पहली चीज जो मैं शुरुआत कर रहा हूं वो देखिए, यहाँ पर देखो कंफ्यूजन। अच्छा, पहली चीज मैं आपको एक और बता दूँ कि हमारे क्रैश कोर्स स्टार्ट हो चुके हैं, आप सब इसको ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपने नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें देखिए हमारे तीन तरह के कोर्सेज बने हुए हैं। तीसरा कोर्स बहुत जल्दी लॉन्च होने वाला है जो रिकॉर्डेड मोड में होगा। तो online, offline and complete study package भी हम प्रोवाइड करने वाले हैं अभी, जिसमें पूरा पैकेज होगा, सब्जेक्ट वाइज, डोमेन वाइज भी होने वाला है और फर्स्ट एंड थर्ड लैंग्वेज भी। तो आप हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आपका टाइम ज्यादा खराब नहीं करूँगा, मैं आगे बढ़ता हूँ। अब देखिए पहली प्रॉब्लम क्या है, स्लॉट, राइट। पर यह पहली प्रॉब्लम नहीं है, राइट। ये तो वीडियो का मेन उद्देश्य है कि आपको स्लॉट के बारे में समझाऊं, पर उसके पहले कुछ चीजें और समझाना जरूरी है, वो जरा देखिए। देखिए पहली चीज क्या है, आप university एंड कोर्सेज, ये दो चीजें हैं हमारी। तो पहले कोर्सेज एंड यूनिवर्सिटीज इन बा-, इनके बारे में समझ गए तो स्लॉट तो कुछ बड़ी प्रॉब्लम है नहीं, राइट। स्लॉट कैसे बनाना है, कैसे चूज करना है, राइट। तो पहले तो हम university एंड कोर्सेज की बात करें। देखिए डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज हैं, डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज हैं, राइट। अभी आप किस तरह के बच्चे होंगे, आप साइंस के स्टूडेंट्स हो सकते हो, आप आर्ट्स के स्टूडेंट्स हो सकते हो, आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो सकते हो, या कोई और फील्ड के आप स्टूडेंट हो सकते हो, राइट। तो यहाँ पर आपका जो ट्वेल्थ है वो किस सब्जेक्ट को लेकर आपने उसको किया है उस पर डिपेंड कर सकता है। तो आप किसी भी टाइप के स्टूडेंट हो, पर आपको क्या करना है ये आपका ऑब्जेक्टिव आपने सेट किया होगा, राइट। कुछ बच्चे हैं सर हमको बीएससी करना है, कुछ बोल रहे हैं सर हमको बीटेक एमटेक भी करना है, किसी कॉलेज में सीयूईटी के थ्रू होता है क्या? हाँ, कुछ कॉलेजेस हैं जैसे हमारा DAVV क्या ले रहा है, एमटेक करवा रहा है, राइट। बेस्ट है, बहुत कम यूनिवर्सिटीज करवाती हैं भाई आफ्टर ट्वेल्थ एमटेक, राइट। फाइव ईयर का इंटीग्रेटेड एमबीए भी होता है, बीबीए भी हो रहा है, कहीं कहीं बीएमएस हो रहा है, राइट। और कहीं आर्ट्स के BA history, economics, politics and languages के कोर्सेज भी बहुत सारे हैं, राइट। तो हमें हमें पहले तो अपनी चॉइस देखनी है। अच्छा, अपनी चॉइस लिमिटेड मत कर देना, मैं आपको फिर बता रहा हूं, यहां पर यही तो चीजें बताने वाला हूं। जो गलतियां हम कर रहे हैं ना, जो बच्चे कर रहे हैं, वो मैं क्लियर करना चाह रहा हूं। अपने आप को लिमिटेड मत रखिए। अभी आप ट्वेल्थ में हैं, बहुत सारे ऑप्शंस आप खोल सकते हैं अपने लिए, तो सारे ऑप्शंस खोल के रखिए। समझ गए बात? चलिए थोड़ा सा मैं आगे बढ़ता हूं। देखिए अब यहां पर जो मैं आपको समझाने वाला हूं, पहले एक काम करते हैं, मैं आपको पूरा की पूरा डायरेक्ट आपको समझाता हूं किससे। तो देखिए मैं जाता हूं सीधे वेबसाइट पे, एक मिनट पहले समझ लेते हैं, ठीक है। चलिए तो देखिए ये ये जो है C U E T dot Samarth dot A C dot in पे आप जाइए, मैं आपको बोल रहा हूं आप भी मेहनत करिए, सारी चीजें सब वीडियोस पे और सब दूर न डालिए, कुछ खुद भी मेहनत करिए, राइट। तो मैं आपको बता रहा हूं करना क्या है। आप जाइए, आप इस वेबसाइट पे जाएंगे, आप यहाँ पर सर्च करिएगा, आपको यहाँ पर होम मिलेगा, इंफॉर्मेशन बुलेटिन आप डाउनलोड करिए और पढ़िए भी उसे। सिलेबस, कुछ कंफ्यूजन हो तो इंफॉर्मेशन बुलेटिन एंड सिलेबस भी चेक कर सकते हैं आप यहाँ पर। यूनिवर्सिटीज, जैसे ही मैं यूनिवर्सिटीज पे क्लिक करता हूं, यहां पर करीब करीब 45 प्लस, मतलब 65 प्लस यूनिवर्सिटीज है, 45 भी नहीं बेटा, 65 पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज यहां पर दे रखी है। देखिए बहुत सारी यूनिवर्सिटीज है, मैं अभी आपको देखो यूनिवर्सिटीज सिलेक्शन ये आपका है। देखिए जैसे अलीगढ़ मुस्लिम UNIVERSITY एक अच्छी टॉप की UNIVERSITY मानी जाती है, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर UNIVERSITY एक अच्छी UNIVERSITY मानी जाती है भैया, ठीक है। बनारस BHU नाम चलता है इंडिया में BHU का, टॉप रैंकिंग यूनिवर्सिटीज में BHU का नाम आता है। ऐसी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं। अच्छा, जैसे संस्कृत UNIVERSITY ऑफ संस्कृत है, अब पर्टिकुलरली जिसको इसमें संस्कृत या इस टाइप के UNIVERSITY इंटरेस्ट हो वो इस तरह एडमिशन लेगा। आंध्र प्रदेश हुआ, फिर यहाँ पर हम गुजरात, हरियाणा, देखिए बहुत सारी यूनिवर्सिटीज आप चूज करिए। अब देखिए ये तो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हुई। अगर मैं थोड़ा सा नीचे जाता हूं तो देखिए यहां पर लिखा है अदर यूनिवर्सिटीज। अदर यूनिवर्सिटीज में हम बात करें तो जैसे आ, जैसे यहां पर यूनिवर्सिटीज है, एक बहुत कॉमन DAVV जो है हमारा देवी अहिल्या विश्वविद्यालय, वो भी यहां पर इसमें लिस्टेड है, राइट। तो अदर यूनिवर्सिटीज मतलब ये कौन सी यूनिवर्सिटीज हैं, तो ये स्टेट यूनिवर्सिटीज है या कुछ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज भी है जो कि सेंट्रल यूनिवर्सिटीज से अलग है, राइट। तो ये भी आप चूज कर सकते हो, पर चूज कैसे करना है, आपको सिलेक्ट कैसे करना है, मुझे कौन सा कोर्स किसमें डालना है, तो आपको करना क्या है, राइट, उस बात को समझिए, ठीक है। आपको यहाँ पर UNIVERSITY सिलेक्ट करने का बोल रहा है, मे बी वो नहीं भी बोलता तो I think काम हो जाता बाद में, क्योंकि काउंसलिंग का फॉर्म तो आपको यूं भी भरना पड़ेगा ना। आप अभी सिलेक्ट कर लोगे और बाद में काउंसलिंग का फॉर्म भरवाएगा तब भी भरना है काउंसलिंग का फॉर्म, राइट। पर अभी सिलेक्ट कर लो ना, हो सकता है बाद में दिक्कत क्रिएट हो जाए, तो आप अभी सिलेक्ट करिए, मैक्सिमम UNIVERSITY सिलेक्ट कर लीजिए जितनी कर सकते हैं। जहां घर वाले अलाउड कर देंगे बेटा तेरे को हम यहाँ भेज सकते हैं, तो अच्छा कोर्स पसंद कर ले, बस हम तेरे को भेज देंगे, पर तू एग्जाम की तैयारी भी अच्छे से कर लेना। अगर घर वाले अलाउड कर रहे हैं तो आप करें, करें, सर्च करें। मैं आपको एक सर्च करने के बता देता हूं, सर्च भी क्या बहुत कॉमन सी चीज ले लेता हूं मैं। देखिए हमारे इंडिया की सबसे टॉप UNIVERSITY में आता है UNIVERSITY ऑफ दिल्ली, जिसको हम जिसको हम DELHI UNIVERSITY कहते हैं, ठीक है। अब इसमें जैसे ही मैं गया तो मैंने देखा यहाँ पर कि भाई एक तो, एक तो देखो बीएससी ऑनर्स है, राइट। इसमें क्या मांग रहा है वो, बीएससी ऑनर्स है, एंथ्रोपोलॉजी में है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और एनी वन लैंग्वेज। तो आप पहले देखिए कि कौन सा कोर्स है ये आपको करना है, तो आप ये देखिए डोमेन और ये पढ़ लीजिए एलिजिबिलिटी। एलिजिबिलिटी में कहीं प्रॉब्लम आ रहा है तो आप देखिए एलिजिबल है या नहीं है, कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है। ये चीजें आप देखना पड़ेंगी छोटी छोटी, अभी से देखिए, अभी से कोर्स सेलेक्ट करिए, नोट करके रख लीजिए कॉपी में, राइट। अब आप बोलोगे सर इतनी सारी बातें हैं, इतना तो हमने पहले नहीं पढ़ा, अब पढ़ रहे हैं, इत-, अब नोट कर रहे हैं इतना, तो नहीं बेटा, पहले कुछ ही ऑप्शंस थे आपके लिए ओपन, क्योंकि ये सारे पर्टिकुलरली अपने एग्जाम्स लेते थे या इनका खुद का एडमिशन का सबका अलग-अलग था, तो बहुत सारे बच्चे यहाँ तक पहुंच ही नहीं पाते थे या सोच भी नहीं पाते थे। अब हम सोचना भी चालू कर रहे हैं और अब हम इनके फॉर्म भी भरना चालू कर रहे हैं और अब हम यहाँ पर जाने की तैयारी भी कर रहे हैं और जाएँगे भी। चलिए इस बात को समझिएगा, मुझे लगता है कि थोड़ी सी मेहनत कर लेंगे ना और ईमानदारी से कर लेंगे तो यहाँ जा सकते हैं, मतलब बहुत बड़ी चीज थोड़ी है डीयू। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको क्या बता रहा हूँ, जैसे यहाँ पर फिर देखिए बीएससी ऑनर्स है, बायोलॉजिकल साइंस है, बॉटनी है, क्या मांग रहा है, physics chemistry biology, physics chemistry biology. Science वाले में देखो physics chemistry biology, physics chemistry biology बहुत है, है ना। फिर इसमें लैंग्वेज भी आ रहा है, कहीं ना कहीं एक लैंग्वेज भी है। देखिए फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स लैंग्वेज। अब देखिए ये साइंस वालों में अधिकतर फिजिक्स केमिस्ट्री कंप्यूटर, अच्छा जिसको कंप्यूटर साइंस इलेक्ट्रॉनिक्स में बीएससी करना है डीयू में, फिजिक्स केमिस्ट्री के ऑब्लिक में कंप्यूटर साइंस एंड मैथमेटिक्स है। तो आप पहले ये एलिजिबिलिटी देखिए कि आप, आप ये यहाँ पर सब्जेक्ट्स ले पा रहे हैं या नहीं ले पा रहे हैं, आपने ट्वेल्थ में पढ़ा या नहीं पढ़ा, राइट। अब देखिए, देखिए बीएससी स्टैटिस्टिक्स अच्छा सब्जेक्ट है, बहुत डिमांडिंग भी है अभी है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, any one from section one and mathematics plus any, any two from section two, मतलब डोमेन में से कोई दो लो, कोई सा भी दो लो, पर मैथमेटिक्स कंपलसरी सेक्शन टू में। इन्होंने बोल दिया मैथमेटिक्स कंपलसरी है और कोई और दो भी लेना ही पड़ेंगे आपको प्लस में, मतलब तीन सब्जेक्ट्स आपको लेना पड़ रहे हैं। अगर आप मैथ्स वाले हो तो ही स्टैटिस्टिक्स दे सकते हो, बीएससी स्टैटिस्टिक्स कर सकते हो, ये इसका मतलब है, क्लियर क्लियर राइट। तो देखिए यहाँ पर साइंस वाले, कॉमर्स वाले, आर्ट्स वाले अपने अपने हिसाब से सब्जेक्ट को देखें, कोर्सेज को समझें। अरे कितने सारे कोर्सेज हैं। अब सोचो मैंने पीसीएम कर दिया और एक लैंग्वेज ले ली तो मेरे लिए कितने सारे ओपन हो गए। पर अब मैं गलती कर दूँ, मैंने पीसीएम ले लिया, लैंग्वेज ले ली, पर मैंने UNIVERSITY के नाम नहीं डाले लिस्ट में, और UNIVERSITY के नाम के साथ लिस्ट ऑफ कोर्सेज जिसमें जाना चाहिए वो मैंने नहीं डाले, तो हो सकता है कि बाद में वो कैंसिल कर दे, राइट। तो इस चीज को समझिए, आप पहले ही लिस्ट बना के जाइए फॉर्म भरने। अब कोई कॉस्ट नहीं लगना है आपका एक्स्ट्रा, SLOT वन SLOT टू का जो कॉस्ट है उतना ही है, बाकी जितना भरना है भर के भर, भरिए और घर पे बैठ के आराम से भी भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, राइट। क्लियर है बात, समझिए मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ। अब थोड़ा सा कॉमर्स वालों के लिए भी हो जाए। देखिए साइंस साइंस वालों के लिए हो गया, अच्छा आर्ट्स वाले भी हैं, बीए वाले भाई, ठीक है, बीए के लिए बहुत बढ़िया बढ़िया कोर्सेज हैं।
BA in honours Urdu, आप देखिए उर्दू में है। अब देखिए ऐसे बहुत सारे हैं, लैंग्वेजेस में भी हैं। डीयू, डीयू बेहतरीन कॉलेज है। मैं आपको एक बता बता दूं कि हाँ, ये एक बात तय है कि सारे कॉलेजेस जितने भी हैं, इस बात को ध्यान से समझ लीजिए कि सारे कॉलेज में जॉब की अगर मैं बात करता हूं तो पोस्ट ग्रेजुएशन में ही बहुत अच्छी जॉब्स हैं। हाँ, यूजी में कुछ में है तो कुछ में नहीं है, राइट। इस बात का भी ध्यान रखिए। आप सोचें कि मैं यूजी करूंगा और जाके मेरी जॉब लग जाएगी, तो सब कॉलेजेस में ऐसा नहीं है। ये जितने भी यूनिवर्सिटीज है सब में ऐसा नहीं है, राइट। कुछ के हैं कुछ कोर्सेज अच्छे, कुछ के नहीं है बहुत अच्छे कि वो डायरेक्टली जॉब प्रोवाइड कर दे। पर हाँ, अगर हम UNIVERSITY में जाते हैं तो हमारी वैल्यू अपने आप बढ़ जाती है। इस छोटी छोटी बातों का ध्यान रखिए। अपनी वैल्यू बढ़ानी है, टॉप यूनिवर्सिटीज में जाइए। आपका, आप कहीं भी जाएंगे और बताएंगे कि मैं BHU से पढ़ा हूँ, डीयू से पढ़ा हूँ, या फिर अगर आप एमपी के से हैं तो DAVV से आप पढ़े हैं, राइट। तो ये एक नाम है, एक ब्रांड है। प्राइवेट यूनिवर्सिटीज और इनमें अपने आप में कॉन्फिडेंस के अंतर आ जाता है बच्चों में, राइट। चलिए मैं थोड़ा सा आपको फटाफट बता दूं। देखिए अब मैं यहां पर आता हूं बीकॉम। चलिए देखिए कॉमर्स वालों के लिए, देखिए अगर मैं डीयू की बात करूं तो एक बीकॉम वाला कोर्स आपको दिख रहा होगा यहाँ पर। इसमें क्या मांग रहा है बीकॉम ऑनर्स के अंदर, वो मांग रहा है सेक्शन फर्स्ट, तो देना ही देना है। लैंग्वेज इंग्लिश दे दीजिए, हिंदी दे दीजिए, एनी वन उसने बोला जिसमें देना है दो। पर मैथमेटिक्स और ऑब्लिक अकाउंटेंसी, मैथमेटिक्स या अकाउंट आपके पास दोनों में से कोई एक हो तो मैथ्स वाला मैथ्स ले ले या अकाउंट, अकाउंट भी ले सकता है भाई। और any two from section two, मतलब मान लो कि अगर कॉमर्स के स्टूडेंट हो तो आप अकाउंट इको बीएस ले लो, बात खत्म, ठीक है। जो आपको इजी लग रहा है वो ले लो। एनी टू सेक्शन टू है, मतलब जितने सब्जेक्ट्स है ना छब्बीस, उसमें से कोई दो ले लो जो आपने ट्वेल्थ में पढ़े हो। अगर आप बीकॉम ट्राई कर रहे हो, अगर आप प्लेन बीकॉम ट्राई कर रहे हो वहां से, तो इस तरह से है। उसने सेक्शन फर्स्ट बोला और, uh, any three from section two, और उसने एक और ऑप्शन दिया है any one from section one, any one from section two and section three, मतलब सेक्शन थ्री भी, सेक्शन थ्री भी, राइट, क्लियर। अब देखिए मैं आपको क्या कहना चाह रहा हूं, ये सारी चीजें हैं। अब देखिए भाई, अ, बैचलर इन इकोनॉमिक्स करना हो तो मैथमेटिक्स प्लस सेक्शन थर्ड आपसे मांग रहे हैं, राइट, है ना, ये चीजें हैं, राइट। अब यहां पर जर्नलिज्म का कोर्स भी बहुत बढ़िया है, फाइव ईयर का इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है, डिग्री कोर्स, राइट, वो भी मैं आपको बता देता हूं। तो ये बहुत प्यारे प्यारे से कोर्सेज हैं। अगर आप जर्नलिज्म का कोर्स भी करना चाह रहे हैं तो ये भी बहुत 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 बढ़िया है डीयू से। देखिए degree five year integrated programme in journalism, क्या चाहिए, हिंदी, इंग्लिश और सेक्शन थर्ड। सर्च करिए, बहुत छोटी छोटी जगह पर यह लिखा हुआ है, आपको क्या करना है वो पता करिए। अब देखिए फाइनली मैंने आपको ये बताया कि ये एक UNIVERSITY के बारे में मैंने देखा, आप नोट कर लीजिए। जैसे मैं कॉमर्स स्टूडेंट हूं तो मैं बीकॉम, बीकॉम ऑनर्स कर लूंगा, बीएमएस कोर्स है एक वो भी देख लूंगा, उनके रिक्वायरमेंट में लिख लूंगा, राइट। ऐसा करिए, फॉर्म भरने के पहले समझिए, फॉर्म भर लिया है कोई कोई टेंशन नहीं, आप उसको एडिट कर सकते हैं, ठीक है, समझ गए बात को। चलिए मैं वापस से आता हूं अपने, अपने पॉइंट पर, ठीक है, ये तो क्लियर हो गया। अब देखिए यहां पर हमारा जो मेन पॉइंट है वो क्या है, देखिए मैं आपको क्या बता रहा हूं, कोर्सेज, आपकी जो भी फील्ड हो आप कोर्स चूज कर लीजिए उस तरह से, राइट। जैसे कि अब मैं आपको बताऊं, कुछ यूनिवर्सिटीज ने, जैसे कि DAVV ने बहुत क्लियर कर दिया कि सारे कोर्सेज की एक ही एग्जाम होगी, हाँ कॉमर्स वालों के लिए अलग, साइंस वालों के लिए अलग, राइट। तो उन्होंने इस तरह से बता दिया। तो हर यूनिवर्सिटीज ने के हैं जो कोर्सेज आप देखें आपके पसंद के हों। पहली बात आप क्या चेक, क्या चेक करें, तो पहले तो आप ये चेक करिए कि मैं किस university में जाना चाह रहा हूं। क्या चेक करेंगे आप, university कौन सी चेक करेंगे। मान लो मैंने डीयू दे ली, देख ली, ठीक है, BHU देखा मैंने, ठीक है, और मैंने देख लिया एक अपने पास का ही DAVV, मैंने तीन ही देखी। मैं तीन ही क्यों देखूं भाई, मैं 10 प्लस देख लूं, मैं पूरी 45 university में चला जाऊं, या जो भी 65 प्लस university सबके फॉर्म भर दो अगर आपको लग रहा हो तो, लग रहा हो तो सब में भी कोर्सेज सारे नहीं है। पर मैं आपको क्या कहना चाह रहा हूं, अच्छे से तसल्ली से भरो भाई, ठीक है। घर, अगर आप अपने घर से बाहर निकलकर कहीं पढ़ रहे हो तो कहीं भी जाओ, अच्छी जगह जाओ, राइट। तो आप लिमिटेड मत रहो। पहली बात university selection में हम इसको एंड करते हैं सिलेक्शन वाले को कि university कौन सी, तो आप जो जो यूनिवर्सिटीज में जाने के लिए रेडी हो वो सब कर दो, 10 15 20 25 लिख कर जाओ। एमपी ऑनलाइन में जा रहे हो तो बैठ कर, वहां वो बहुत टाइम लगेगा सब भरने में, कंफ्यूजन भी क्रिएट होगा, वो आपको डांटेगा भी या बोलेगा कि भाई मेरे पास टाइम नहीं, तो आप सब लिख के जाओ और सिस्टमेटिकली टाइम दो फॉर्म भरने में, ऑप्शन सब खुले रखो, नहीं तो नुकसान हो सकता है बाद में, राइट। लिख के रखो, इतनी बड़ी एग्जाम पहली बार है, पहली बार, फर्स्ट टाइम, ठीक है। चलिए, तो एक तो हो गया university. अब कोर्सेज यूनिवर्सिटीज तो एक ही चीज है, आप कोर्सेज देख रहे हो, university देख रहे हो, वो एक साथ आपको देख लेना है। तो कोर्सेज, आप साइंस के स्टूडेंट तो साइंस वाले कोर्सेज क्या क्या आपको लग रहा है आप कर सकते हो वो देख लीजिए। आप, आप अगर मैनेजमेंट या कॉमर्स में जाना चाहते हो तो वो कोर्सेज मैंने आपको बता दिए, जैसे अभी डीयू में मैंने एक university का एग्जांपल लेके आपको बताया, ठीक है। तो ये दो चीजें तो हो गई, पर सर मैं कितने, कितने सारे सब्जेक्ट्स लूं, डोमेन क्या होगा, तो वो थोड़ा सा आप समझते हैं हम आगे। तो डोमेन के बारे में अब हम बात कर लेते हैं। देखिए यहां पर आपको पता होगा सेक्शन कितने हैं बच्चों, एक, दो और तीन। ये तो आप भरे ही भरे, इसमें जो भी लैंग्वेजेस कॉलेज बोल रहा हूं, मेनली हिंदी और इंग्लिश ऑब्लिक हिंदी, दो दो लैंग्वेजेस भी कहीं बोल रहा है, या एक लैंग्वेजेस तो आपको हिंदी या इंग्लिश तो भरनी ही भरनी है, ये बात तय कर लीजिए। आप कुछ भी कर रहे हो भरना है, क्लियर है, भरना है। अब कुछ बच्चे हैं सर मैं तो एक university का ट्राई कर रहा हूं, ठीक है, उसने जो और इसी कोर्स के लिए ट्राई कर रहा हूं और मुझे और कहीं नहीं करना सर, मैं तो यही करूंगा, अब मुझे इसमें इसके अलावा कुछ करना ही नहीं है, राइट। तो भैया आपको जो करना हो वही कोर्स करना है, तो आप उसके हिसाब से जो वो एक ही भर दो बस, वो मिलेगा तो मिल जाएगा, नहीं मिलेगा तो आपको जहां बाहर मिल रहा है वहां कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आपका स्पेसिफिक है तो आप कुछ नहीं कह सकता, मैं आपके लिए पूरा ओपन करके बता रहा हूं कि हम क्या क्या कर सकते हैं।
देखिए यहाँ से आप इनमें से कुछ सिलेक्ट कर सकते हैं, बर्डन ना हो तो आप एक ही सिलेक्ट कर लें, आप वही UNIVERSITY सर्च कर लें किसने क्या मांगा है। पर लैंग्वेज तो आपको लेना है, बात तय है, ये बात तय है कि लैंग्वेज आपको लेना पड़ेगी, ठीक है। किसी में भी देखिए, देखो साइंस वाले हो कॉमर्स वाले सब में लगभग लगभग एक में है तो किसी में नहीं है, हाँ किसी में नहीं भी है लैंग्वेज, पर, पर एक में है और एक में नहीं है तो नहीं वाले में तो चल जाएगा अगर नहीं लूँगा तो, पर जिसमें है उसमें फिर लैंग्वेज नहीं लिया तो मैं जा नहीं पाऊँगा, राइट। लैंग्वेज कंपलसरी, ये ले लो। सेक्शन थर्ड भी ले ही लो, साइंस हो कॉमर्स हो या आर्ट्स हो, ले लो। कुछ कोर्सेज में है तो कुछ में नहीं है तो दे दो, राइट, सभी के लिए। अब सेक्शन सेकंड में आते हैं, तो मैं आपको बताता हूं यहाँ पर अगर साइंस के स्टूडेंट हैं, ठीक है, तो वो physics chemistry maths oblique bio, right, ले ही लो, ले ही लो भाई, क्या बिगड़ेगा। कॉमर्स के हो, राइट, तो क्या लोगे, अकाउंट, इको, बीएस, ईशिप, इनमें से, इनमें से कोई तीन तो ले ही लो। और मैथ्स हो तो मैथ्स ले ही लो। अगर आपको आपका यूनिवर्सिटीज ऐसी UNIVERSITY है जहाँ पर बीकॉम ऑनर्स के लिए मैथ्स कंपलसरी है, बीएमएस के लिए मैथ्स कंपलसरी है, तो आप मैथ्स ले ही लो, ले ही लो। मतलब है ना ट्वेल्थ में मैथ्स तो ले लेना बेटा, राइट। अब आप बोलोगे सर मेरे को नहीं पढ़ना सर मैथ्स में, बार परेशान हो चुका हूं, पर बेटा मैथ्स दे देने से तेरा एग्जाम का गेट खुल जाएगा, एंट्री गेट खुलेगा, तो तू हो सकता है कि कहीं चांसेस बनते हो तो सिलेक्शन हो जाए, राइट। थोड़ी सी पढ़ लेना ना, अभी तो एक, अभी तो पढ़ा है और अभी पढ़ ही रहे हो, राइट। तो मैं क्या बोल रहा हूं, जितने ले सकते हो सब्जेक्ट्स ले लो, समझ गए बात को। आर्ट्स वाले हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, लीगल, अच्छा लीगल वाले भी लीगल स्टडीज ले सकते हो, भर दो भैया, भर दो, राइट, टेंशन मत पालो, भर दो ना, क्या बिगड़ेगा, राइट। चलिए अब इसके बाद आते हैं डोमेन वाली बात तो खत्म हो गई कि डोमेन में हमें क्या करना है। तो डोमेन में मैं एक बार फाइनलाइज कर दूँ कि फर्स्ट और थर्ड ले लो, बिंदास लो, फर्स्ट और थर्ड ले ही लो। अगर आप बहुत सारी यूनिवर्सिटीज को ट्राई कर रहे हो तो कोशिश कर लो कि फर्स्ट और थर्ड आप ले ही लो, राइट। अब आते हैं फाइनली स्लॉट्स पे, जो सबसे बड़ा कंफ्यूजन है हमारा, राइट। तो स्लॉट्स अब कैसे चूज करना है, तो अब देखिए मैं पहले स्लॉट्स आपको समझा दूँ फिर हम आगे बढ़ते हैं, राइट। तो स्लॉट्स को समझने के लिए जस्ट अ मिनट मैं आपको स्लॉट समझा दूँ। अब देखिए ये इंफॉर्मेशन बुलेटिन का चैप्टर नंबर सेवन है, प्लीज आप भी एक बार रेफर कर लीजिए। देखिए दो स्लॉट्स हैं, क्लियर, दो स्लॉट्स हैं। अब दोनों स्लॉट्स के अंदर अपना अपना अलग अलग सब्जेक्ट्स का पैटर्न है, राइट। मैं दोनों आपको समझा देता हूं स्लॉट्स। एक स्लॉट तीन घंटे पंद्रह मिनट का है, तो एक स्लॉट जो है वो तीन घंटे पैंतालीस मिनट का है, राइट। ये टाइमिंग वाइमिंग है, इस पे मैं जा नहीं रहा आपको, ठीक है। अब देखिए जरा एक बात समझ लीजिएगा, स्लॉट वन में राइट। SLOT 1 में हम क्या कर सकते हैं, ठीक है। SLOT 1 में आप क्या करेंगे, मैं थोड़ा सा वापस से आता हूं अपने नोट्स पे, फिर समझाता हूं आपको, ठीक है। देखिए अगर मैं SLOT 1 की बात करता हूं, दो स्लॉट्स हैं, 1 और 2, ठीक है। अब इसमें कितने सब्जेक्ट्स ले सकते हैं, देखिए मैं आपको थोड़ा समझा दूं। 4 मैक्सिमम पेपर आप यहां पर दे सकते हैं और यहां पर 5 मैक्सिमम। ये है 3:15, 3 घंटे 15 मिनट, ये 3 घंटे 45 मिनट का होगा अगर मैक्सिमम से मैक्सिमम होगा तो। अब यहां पर आपको क्या लेना है, आपको यहां पर सुनिए, सेक्शन फर्स्ट सेकंड थर्ड। अब यहां से सेक्शन फर्स्ट सेकंड थर्ड में आपको यहां पर क्या लेना है, तो सेक्शन 1 तो लेना है 1 लैंग्वेज, आपको एक लैंग्वेज लेनी है सेक्शन 1 में। और मैंने आपको बोल ही दिया बेटा, आप फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स वाले हो या फिर आप कॉमर्स वाले हो या आर्ट्स वाले हो, लैंग्वेज तो आपको भरना ही है। SLOT 1 में लैंग्वेज भर दीजिए, ठीक है। SLOT 1 में आप सेक्शन 3 पे भी जाइए, जनरल टेस्ट, जनरल टेस्ट आप SLOT 1 में डाल दीजिए, डाल दीजिए, बिंदास डाल दीजिए, राइट। अब यहां पर दो सब्जेक्ट्स आप ले लीजिए, दो सब्जेक्ट्स आप ले लीजिए, राइट। दो सब्जेक्ट्स कोई से भी डाल दीजिए। अगर आप कॉमर्स वाले हैं तो अकाउंट और इको डाल दीजिए, हल्के फुल्के डालिएगा क्योंकि ऑलरेडी यहां बर्डन है आपको, क्लियर है। हल्के फुल्के सब्जेक्ट्स यहां डाल दीजिए, हल्के फुल्के दो सब्जेक्ट्स यहां डाल दीजिए, और दो सब्जेक्ट्स या एक सब्जेक्ट आपको यहां लग रहा है तो एक सब्जेक्ट, मतलब आपको जो भी लग रहा हो, मैं आपको क्या बता रहा हूं, वन और कितना मोर, कितने कर सकते हैं, वन और मोर टिल 4। यहां पर आप वन और मोर में 4 तक जा सकते हैं, 4 सब्जेक्ट्स मैक्सिमम। तो सुनिए, भर दीजिएगा फॉर्म बिंदास। मैं आपको जो बोल रहा हूं वो ध्यान रखिए। अगर आपके यूनिवर्सिटीज ज्यादा हैं तो आप फॉर्म में इस तरह से स्लॉट सिलेक्ट करिएगा, राइट। दो स्लॉट होंगे तो थोड़ा सा पेमेंट बढ़ जाएगा भाई, 650 650, मतलब मैक्सिमम जो भी पेमेंट आएगा वो आपका कितना हो जाएगा, 1300 रुपए और समथिंग जो भी चार्जेस लग रहे हैं वो, राइट। डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंटेशन आप पढ़ लीजिएगा। अच्छा एक बात और जो आपके बार बार क्वेश्चंस बनते हैं, एक मिनट पहले इसको कंप्लीट कर लूं, फिर हम थोड़ा सा पूरा कंप्लीट करेंगे अच्छे से। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो चुका है पर हाँ बहुत जरूरी भी है ये आपको बताना, ठीक है। चलिए तो मेरी बात समझिएगा, सॉरी। तो अब इधर देखिए कि यहां पर क्लियर है, फर्स्ट फर्स्ट स्लॉट में लैंग्वेज, इधर जनरल टेस्ट दो सब्जेक्ट। अब यहां पर सेकंड लैंग्वेज अगर आपको लेना है तो मतलब रिक्वायर्ड है, मैंने बोला हिंदी इंग्लिश दोनों का कभी जरूरत हो, किसी में हिंदी किसी में इंग्लिश, या किसी में हिंदी किसी में पंजाबी किसी में गुजराती, तो ऐसा लग रहा हो, लग रहा हो तो लीजिए, वरना अननेसेसरी। अगर आपको कॉमन कोर्सेज हैं तो मत लो, कॉमन कोर्सेज हैं तो मत लो। समझ गए क्या?
डन, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका सिस्टम है। अब मुझे एक बार वापस से मैं आपको बता दूँ, ठीक है, कि आप क्या कर सकते हैं, चार पेपर इधर और पाँच इधर, टोटल नौ पेपर आप दे सकते हैं मैक्स टू मैक्स, क्लियर। पर अगर मान लो फॉर एग्जांपल मुझे BCOM करना है तो मैं क्या बोलूँगा आपको, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज सबने अलग अलग डिमांड करी है, ठीक है। तो आप क्या करिए, फर्स्ट थर्ड तो दे ही दीजिए, जो अधिकतर यूनिवर्सिटीज में फर्स्ट थर्ड भी है कि फर्स्ट थर्ड से ही काम हो जाएगा, तो फर्स्ट थर्ड तो दे ही दीजिए, है ना। अब तीन सब्जेक्ट और ले लीजिए, अकाउंट इको बीएस, या नहीं कहीं कहीं मैथ्स भी है तो अकाउंट इको मैथ्स ले लीजिए, या अकाउंट छोड़ दीजिए, इको बीएस और मैथ्स ले लीजिए, अकाउंट थोड़ा सा प्रैक्टिकल हो जाता है, तो हमारे पास टाइम भी तो कम दिया है उन्होंने, तो थोड़ा सा टाइम बचाना तो प्रैक्टिकल को अवॉइड कर दीजिए, जो कंपलसरी नहीं हो वहाँ पर उसको अवॉइड कर दीजिए, राइट, समझ गए। तो यहाँ पर आप दो सब्जेक्ट, मैं आप बता रहा हूँ आपको कि यहाँ पर एक सब्जेक्ट ले लीजिए, राइट, ऐसा कर सकते, तीन ले लीजिए, चार का नहीं हो कहीं तो अधिकतर चार का है भी नहीं, हाँ मैथ्स अधिकतर जगह है तो मैथ्स जरूर ले लीजिए और मैथ्स बाद में रखिए फिर सेकेंड SLOT में। तो अब आपको क्या होगा, यहाँ तीन घंटे पंद्रह मिनट का पेपर आप दोगे एक दिन, और कभी आपका जो भी SLOT टू का टाइम आएगा वहाँ पर एक पेपर या दो पेपर या तीन पेपर जितने भी हों उतने आप दोगे, राइट। तो SLOT में कंफ्यूजन क्लियर है I think. अगर मान लो आप साइंस के स्टूडेंट हो तो यहाँ फिजिक्स केमिस्ट्री कर दो, यहाँ मैथ्स कर दो, फिजिक्स केमिस्ट्री कर दो, यहाँ बायो कर दो, या फिजिक्स बायो कर दो, यहाँ केमिस्ट्री कर दो, राइट, क्लियर है। साइंस के स्टूडेंट हो तो ऐसा कर लो, राइट। पर ये भी दो साइंस वाले हो तो भी मैं आपको जनरल टेस्ट का बोल रहा हूँ कि कुछ कोर्सेज में जनरल टेस्ट भी रिक्वायर्ड है। अब आप, मैं आपको फिर बोल रहा हूँ, ठीक है, आपको लग रहा है कि नहीं यार सर जनरल टेस्ट हम एक्स्ट्रा क्यों दें, हमें तो पीसीएम में काम होता है, हाँ ये आपकी चॉइस है, आपकी चॉइस है, आप कर सकते हैं, राइट। मैं तो आपको बता रहा हूँ कि मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज के गेट ओपन हो जाएँगे, राइट। यूनिवर्सिटीज के नाम और कोर्सेज भी आप वहाँ डाल दीजिएगा। अब एक लास्ट पॉइंट हो गया है मेरे ख्याल से, सब कंप्लीट हो गया। आपके कुछ और डाउट्स हो तो आप चैट बॉक्स में डालिएगा, कोशिश करेंगे कि हम वो पूरे भी कर पाए, राइट। बैचेस की बात है, तैयारी की बात है, आपको हमारी हेल्प लगती है तो बिल्कुल आप, बिल्कुल हम रेडी हैं। हमारे सिलेक्शंस बहुत अच्छे भी हैं, पिछले कुछ सालों से हमने बहुत अच्छे से सिलेक्शन भी दिए हैं, वो आप हमसे मिले, हम बताएँगे। अब इधर समझिएगा जरा, यहाँ पर एक छोटी सी पॉइंट है वो आप बता दूँ। लैंग्वेजेस में बच्चे बार बार पूछ रहे हैं कि सर क्या लैंग्वेज होगी, तो लैंग्वेज के बारे में एक बार समझ लीजिए कि आपने इंग्लिश चुन लिया है, उसके बाद मीडियम ऑफ पेपर मेरा इंग्लिश ही होगा कि मैं हिंदी करना चाहूँ या कुछ और करना चाहूँ तो हो सकता है, तो डन हो सकता है, राइट। आपका जो लैंग्वेज है वो लैंग्वेज पार्ट है इंग्लिश जो आपने ले रखा है। मान लीजिए आपको बाकी पेपर हिंदी में देने हैं तो वो आप दे सकते हैं, ये ऑप्शन है, राइट। पर जैसे कि मैं आपको बात करूँ, DAVV ने बोल दिया कि फर्स्ट तो इंग्लिश ही लेना होगी, तो वो आपको इंग्लिश ही लेना होगी, बाकी के तीन आपको हिंदी में देने हैं, आप दे दीजिए। थर्टीन लैंग्वेजेस के ऑप्शन है, आपको जो लैंग्वेज पसंद हो बाकी के लिए वो आप दे सकते हैं, पर फर्स्ट पार्ट जो है लैंग्वेज का वो होगा। अब एक और बात, मीडियम जो होगा वो पेपर का कैसा होगा, तो दो लैंग्वेजेस होंगी, राइट। पेपर की दो लैंग्वेजेस होंगी, मेन लैंग्वेज के पेपर को छोड़कर डोमेन की, ये टू लैंग्वेजेस में होगा, ये भी टू लैंग्वेजेस में होगा। कितने लैंग्वेजेस में होगा? दो दो लैंग्वेजेस में होगा। समझ गए? कौन सी? तो एक इंग्लिश तो रहेगी रहेगी, और दूसरा जो भी आपने, जो भी आपने सब्जेक्ट चुना हो, जैसे इंग्लिश के साथ साथ मैंने चुन लिया हिंदी, इंग्लिश के साथ साथ चुन लिया मैंने गुजराती, पंजाबी, मराठी, मलयालम, तो मैंने जो भी चुन लिया वो यहाँ पर मैं उसमें मुझे पेपर भी दिखेगा, साथ साथ इंग्लिश में भी दिखेगा। समझ गए? तो लैंग्वेज का भी प्रॉब्लम जो बार बार क्वेश्चन आ रहा था कि हम ऐसा कर सकते हैं, तो वो भी मैंने आपको क्लियर किया है, राइट। तो आज का जो डाउट था, जो हमारे स्लॉट, यूनिवर्सिटीज, ये मैं आपको कोशिश करके मैंने ये पूरा किया है। अब इसके अलावा भी कोई प्रॉब्लम हो ना तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। कल या परसों में मैं एक वीडियो और डालने वाला हूं, ताकि अभी अच्छा आप परेशान ना हो। ये 6 मई लास्ट डेट है, आप एक दो दिन और ले लीजिए, अच्छे से सिस्टमेटिकली फॉर्म भरिए, और इसका एडिट का जो डेट है वो भी आप थोड़ा समझ लीजिए कब है। उसके बाद हम एडिट भी कर सकते हैं जब आपको करना हो, को डेट आएगी भी उसको भी ध्यान रखेगा, पर पहले हम गलती ना करें, ठीक है। ये सारी चीजें हैं। बाकी छोटी मोटी फॉर्म भरने वाली बातें हैं बेटा, वो बच्चों वाली बातें, आप उसके लिए भी अपना टाइम वेस्ट करोगे तो कोई मतलब नहीं। मेन चीज मुझे जो बतानी थी मैंने आपको बता दी। ऑल द बेस्ट, लगे रहिए, ये आपके लिए बहुत बड़ा मौका है एक सबसे बड़ी एग्जाम देने का। I think ये दुनिया की सबसे बड़ी एंट्रेंस एग्जाम हो जाएगी अब। अब देखते हैं, क्योंकि आफ्टर ट्वेल्थ के जितने बच्चे हैं लगभग सभी देने वाले हैं, ठीक है। तो ऑल द बेस्ट, तैयारी करते रहिए।